Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे कि बिना पंडित बुलाए यानी ब्राह्मण बुलाए घर पर गुरुवार का व्रत का उद्यापन हम कैसे करें। जैसे हम सोलह गुरुवार व्रत रहने का संकल्प लिया है तो लास्ट गुरुवार के दिन उद्यापन करते हैं। दोस्तों, पहले हम आपको ये बता दें कि उद्यापन में क्या-क्या सामग्री चाहिए, उसे एक दिन पहले मार्केट से अगर ले लेते हैं तो अच्छा रहेगा। दोस्तों, सवा पाव गुड़, सवा पाव चने की दाल, सवा मीटर कपड़ा, सवा पाव हल्दी, केला, सवा पाव बेसन के लड्डू, पीला फूल, हो सके तो पीला चंदन ले लें। सवा पाव का मतलब दोस्तों तीन सौ साढ़े बारह ग्राम यानी तीन सौ बारह दशमलव पाँच ग्राम होगा। दोस्तों, अगर आप सामर्थ्य हैं तो सवा पाव के जगह सवा किलो भी ले सकते हैं या इससे अधिक मात्रा में भी सामग्री ले सकते हैं, लेकिन कोई भी सामग्री सवा में ही होनी चाहिए। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि उद्यापन कैसे करें। दोस्तों, जैसे हम पिछले व्रत में व्रत रहते थे उसी प्रकार आप व्रत रहेंगे। सुबह उठकर नित्य क्रिया के बाद आप स्नान करें, सूर्यदेव को जल अर्पित करें, तुलसी माँ को जल अर्पित करें, फिर अपने घर के पूजा स्थान पर जाकर साफ लोटे में पानी लें, उसमें गंगा जल थोड़ा सा डालें, फिर विष्णु भगवान का फोटो या मूर्ति उस पर आम के पत्ती से उनको जल छिड़कें या उन्हें स्नान कराएं। अगर वहाँ केला का पौधा है और भी ठीक है, उस पौधे को भी स्नान कराएं, मंदिर में भी जल छिड़कें और पीला चंदन लगाएं। अगर चंदन नहीं है तब हल्दी से भी उनका तिलक कर सकते हैं। फिर धूप बत्ती जलाएं, दीपक जलाएं और सब सामग्री उनको चढ़ाएं, पीला फूल चढ़ाएं। अगर पीला फूल का माला बनाए हैं तो विष्णु भगवान को माला पहनाएं। वहाँ बैठ करके श्रद्धा के साथ कहें कि हे भगवान, जितना व्रत हमने माना था उतना व्रत हमारा पूर्ण हुआ, हमसे कोई गलती हो तो माफ़ करें। अगर केला का पौधा है तब उसका परिक्रमा भी करें। फिर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी कर सकते हैं और फिर लोटे का जल अपने पूरे घर में छिड़कें, पूरे घर में दीपक घुमाएं। उसके बाद आपको उस दिन पिछले गुरुवार की तरह व्रत रहना है। उस दिन आपको केला नहीं खाना है। अगर आप ब्राह्मण को भोजन करा सकते हैं तो एक ब्राह्मण को भोजन करा दें। अगर किसी कारण से भोजन नहीं करा सकते हैं तो आटा, चावल, दाल, आलू जो भी आपके पास है उस पर ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जो भी हो सके रुपए रख करके और किसी ब्राह्मण को दान दें, मंदिर में दान दे दें। दोस्तों, बात ध्यान देने की है कि जो भी चीज़ें दान दें उसे खुले दें, यानी उसे किसी प्लास्टिक या किसी भी चीज़ में बांध कर न दें। इस तरह से दान देने से आपको बहुत लाभ मिलेगा। उस वस्तु को पंडित जी चाहे जैसे भी बांध कर ले जाएं, परंतु अपने हाथों से उसे बांध कर न दें। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।